चलो दोस्तो आज अपन खाएंगे चावल पूरा पंद्रा किलो चावल जिसे अपन बोलते है पलाव अब इसका अंदर पूरे 5 लिटर की फीपी डाल रहे हैं पूरा 5 लिटर की फीपी तेल की अब इसका अंदर ग्रम मसाला डाल देंगे यह और ग्रम मसाला डाल रहे हैं अब इसको अच्छी तरह से हिला लेंगे अब डागे इसमें प्याज अब जीरा डाल डाल गया इसमें काली मिर्ची अच्छी तरह से अच्छी तरह से अच्छी तरह से मिला देंगे अब इसमें डाल दिये काली मिर्ची यह अधरक लेस्ट डाल दिया इसमें इसको भी अच्छी तरह से हिला लेंगे अब पूरा इसक अंदर तीस किलो पानी डालेंगे पहला चरह यह दूसरा चरह पाणी का और यह तीसरा चरह 15 किलो चाउल का अंदर पूरा तीस किलो पानी पढ़ता है और यह हल्दी पाऊडर डाल रहे है इसमें नमक डाल देंगा आवशक्ता अनुसार अब पानी को बोईल होने तक छोड़ देंगे इसमें डाल दी आलू इसको भी अच्छी तरह के से मिला लेंगे पानी बोईल हो चुका है अब इसमें डाल दिया टमाटर अब डाल देंगे इसमें चाउल अब इसको अच्छी से मिक्स करके और छोड़ देंगे लगवग आदा एक घंटा तक इसमें अधिने डाल दिया अब यह पंगे अपने चाउल बन कर तियार हो गए यार कितने अच्छे लग रहे हैं चाउल जी जी स्पाई को पसंदे हुए